सो हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब। वीडियो शुरुआत होने के पहले मैं आप लोग को बहुत ही इंपॉर्टेंट दो चीज़ें बताना चाहता हूं। पहला कि UP HJS की वैकेंसी आउट हो गई है। अभी वीडियो में आगे सर आप लोग को पूरा डिटेल लाइन बाय लाइन पूरा आप लोग को, अ, जो नोटिफिकेशन है वो आप लोग को, अ, एक्सप्लेन करने वाले हैं, उसका एनालिसिस करने वाले हैं। एंड दूसरा कि जो, अ, नोटिफिकेशन का पीडीएफ है वो हमारे Telegram चैनल Pariksha Refresher पे पोस्ट कर दिया गया है। वहां से जाके आप लोग Telegram चैनल ज्वाइन करके नोटिफिकेशन का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। एंड दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हाल ही में बिहार एपीओ के रिजल्ट्स आए थे एंड बिहार एपीओ में Pariksha Refresher लॉ क्लासेस के 50 से भी ज़्यादा बच्चे सेलेक्ट हुए हैं। ये हम लोग बस, अ, दावा नहीं कर रहे हैं, विथ प्रूफ, हवा हवाई दावा नहीं है, विथ प्रूफ आप लोग के लिए ये वीडियो दिया गया। आप लोग इस पे देख सकते हैं कि 50 बच्चे से भी ज़्यादा Pariksha Refresher लॉ क्लासेस के सेलेक्ट हुए हैं, जिसमें कि रैंक 4 जिन्होंने टॉप किया था वो भी Pariksha Refresher लॉ क्लासेस की थी। रैंक 12 ओवरऑल ये बात हो रही है, रैंक 12, अ, रैंक 4, रैंक 12, रैंक 58, जितने भी आपको स्टूडेंट्स दिखेंगे वो Pariksha Refresher लॉ क्लासेस के थे। एंड ये सिर्फ एक हवा हवाई दावा नहीं, ये विथ प्रूफ, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं बच्चों के वीडियोस आ रहे हैं एंड ऐसे वीडियोस आते रहेंगे। तो अगर आप लोग को ऐसे ही सिलेक्शन चाहिए UP HJS में तो अभी तुरंत ज्वाइन करें Pariksha Refresher लॉ क्लासेस। नीचे जो नंबर दिए गए हैं 9005078691 एंड 933514, आप इन दोनों नंबर्स पे कॉन्टैक्ट करके Pariksha Refresher लॉ क्लासेस को जुड़ सकते हैं एंड अपनी सीट पक्की कर सकते हैं। तो आइए अब सर की आवाज़ में देखते हैं कि क्या नोटिफिकेशन आया है।
Hello my dear students, dear student आप लोग के लिए बहुत ही गुड न्यूज़ आई हुई है और ये गुड न्यूज़ ये है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट की ओर से आप लोगों के लिए हायर जुडिशल सर्विसेज का एडवर्टीजमेंट पब्लिश हो चुका है। डियर स्टूडेंट, आप लोग को कई बार वीडियो में बताया गया था कि दिसंबर के लास्ट तक इलाहाबाद हाई कोर्ट से यूपी का एचजेएस की वैकेंसी एडवर्टाइज हो जाएगी। अब आज देखिए 22 दिसंबर है और 22 दिसंबर को आज इसका एडवर्टीजमेंट आप लोग के लिए पब्लिश कर दिया गया है। कितनी पोस्ट है, क्या-क्या चीज़ है, सब आप लोग को ब्रीफ में हम इस वीडियो में पूरा डिटेल बता देते हैं और इसके बाद आप लोग अपने को देख लीजिए कि आप उस कैटेगरी में आते हैं, उस पैरामीटर में आते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप लोग फाइल अपने फॉर्म को फिलअप करिएगा। तो <coughs> चलिए स्टूडेंट देखते हैं। देखिए जो ये पोस्ट आई है, high court of judicature at Allahabad direct recruitments of the Uttar Pradesh higher judicial services 2023 advertisement. तो देखिए जो नंबर ऑफ पोस्ट है वो 83 है, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट 83 है और 83 में 17, 17 पोस्ट एससी, एक पोस्ट एसटी, 22 पोस्ट ओबीसी और 8 पोस्ट जो है वो ईडब्ल्यूएस के लिए है। और जहाँ तक अनरिजर्व है वो 35 पोस्ट अनरिजर्व है।
इसका देखिए जो पे स्केल है वो रिवाइज पे से पे स्केल लागू कर दिया गया है। रिवाइज पे स्केल जो हायर जुडिशल सर्विसेज का है एक लाख चवालीस हज़ार आठ सौ चालीस रुपये से लेकर एक लाख चौरानवे हज़ार छः सौ साठ रुपये, ये रिवाइज पे स्केल है। और ये कहा गया है कि जो ऐसे स्टूडेंट जो एडवोकेट के रूप में काम कर रहे हैं, not less than seven year advocate continuously practice, ऐसे एडवोकेट जो सात वर्ष से लगातार प्रैक्टिस में है, कंटिन्यूसली, ब्रेक नहीं होना चाहिए, वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। अब देखिए डियर स्टूडेंट आता है एज। तो देखिए जो एज है वो दो तरह से है। एक तो जो जनरल स्टूडेंट है, फॉरवर्ड क्लास के स्टूडेंट है, उनके लिए कहा गया थर्टी फाइव ईयर मिनिमम और फोर्टी फाइव पैंतालीस साल मैक्सिमम। ये पैंतीस और पैंतालीस का जो कैलकुलेशन है वो किया जाएगा एक एक दो हज़ार चौबीस, यानी जो दो हज़ार चौबीस आ रहा है वो एक जनवरी को किया जाएगा। That is the candidate must have born, यानी जो कैंडिडेट है वो दो जनवरी नाइनटीन सेवेंटी नाइन के बिफोर का ना हो और नॉट लेटर देन एक एक नवासी। अब देखो डियर स्टूडेंट, जो candidate S C, S T, O B C category के हैं उनके लिए एज में थ्री इयर्स का रिलैक्सेशन है और थ्री इयर्स का जो रिलैक्सेशन है इसलिए इनको लोग को जो चांस मिल रहा है वो अड़तालीस साल तक, यानी पैंतालीस साल तक जो जनरल स्टूडेंटों का है इनके लिए तीन साल और मिल रहा है। अब देखिए रिजर्वेशन, देर देखिए डियर स्टूडेंट सबसे इसमें इंपॉर्टेंट है, there shall be twenty percent horizontal reservation for women. लेकिन ये कहा गया है कि जो ये वुमेन्स का ट्वेंटी परसेंट रिजर्वेशन है वो subject to the final decision of the S L P, ये नंबर दिया गया है और केस है Vipin Kumar Maurya and others versus state of UP, यानी एक एस एल पी पेंडिंग है, उसके डिसीजन के अकॉर्डिंग ये ट्वेंटी परसेंट का रिजर्वेशन वुमेन्स को दिया जाएगा। देखिए डियर स्टूडेंट, जो reservation for S C, S T, O B C, E W, P W D category will be applicable for the candidate belonging to the state of UP, यानी कि जो एस सी का रिजर्वेशन, एस टी का रिजर्वेशन, ओ बी सी का रिजर्वेशन, ई डब्ल्यू एस का रिजर्वेशन जो मिलेगा वो उसी कैंडिडेट को मिलेगा जो यूपी का है, ओनली यूपी के कैंडिडेटों को मिलेगा। अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं जो इस फॉर्म को डालते हैं उनको जनरल ट्रीट किया जाएगा। वो अपने स्टेट में ई डब्ल्यू एस में है, अपने स्टेट में ओ बी सी है, अपने स्टेट में एस सी है, इसका कोई मायने नहीं रखता कि ये यहाँ पर वो ट्रीट किए जाएंगे एज ए जनरल। एक चीज़ तो आप लोग ये ध्यान रखिएगा। सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म, ये एप्लीकेशन जो फॉर्म है वो पंद्रह जनवरी दो हज़ार चौबीस, अभी आ रही है पंद्रह जनवरी से लेकर उनतीस फरवरी दो हज़ार चौबीस।
यानी कि एक अच्छा सा ड्यूरेशन है आप लोग के पास फॉर्म भरने का, डेढ़ महीने का, उस बीच में आप लोग फॉर्म भरेंगे। और ये कहा गया है कि application received through any other mode will not be accepted. Application को कैसे आपको फिलअप करना है, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों। ऑनलाइन के कहा गया ऑफिशियल वेबसाइट है, जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको आप खोलेंगे W W W dot Allahabad high court dot in. ये एथराइज्ड और लीगल वेबसाइट है ऑनरेबल इलाहाबाद हाई कोर्ट की, उसको खोलकर आप फॉर्म को फिलअप करेंगे। इसके बाद जो ड्यू डेट है यानी 29 फरवरी 2024, इसके पहले पहले आप इसकी हार्ड कॉपी भी सेंड कर देंगे। हार्ड कॉपी भी आपको सेंड करना है। जो इसका एग्ज़ाम है प्रीलिम्स मेन इंटरव्यू तीन स्टेप में, इसमें से जो फर्स्ट स्टेप है प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन यानी प्रारंभिक परीक्षा, the date of preliminary examination will be not notified. अभी देखिए इसकी कोई डेट नहीं है, ठीक है, जैसे डेट पता चलेगी आप लोग को बताया जाएगा। एग्जामिनेशन फीस, देखिए एग्जामिनेशन फीस पे आप लोग को बहुत सावधानी बरतनी है। General candidate, OBC candidate, EWS candidate, इन तीन प्रकार के स्टूडेंटों को चौदह सौ रुपये, एक हज़ार चार सौ रुपये फीस जमा करनी है। ऐसे स्टूडेंट जो S C S T category के हैं यूपी के, उनको बारह सौ रुपये देने हैं। ऐसे student for PWD category candidate for general, OBC, EWS category belonging state of UP, उनको सात सौ पचास रुपये देना है। जो for PWD category S C S T के हैं यूपी के, उनको पाँच सौ रुपये देने हैं। For all candidate belonging state other than UP, जो यूपी के बाहर के स्टूडेंट हैं उनको चौदह सौ रुपये फीस जमा करनी है। The detail instruction for the candidate how to apply, application form, syllabus, mode of submission of fees and other detail will be made <clears throat> available official website. यानी आपको जो और ज़्यादा डिटेल देखना है वो आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर मिलेगा W W W dot Allahabad high court dot in पर। तो डियर स्टूडेंट, ये जो एडवर्टीज़मेंट है ये इलाहाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल की ओर से ये एडवर्टीज़मेंट बाईस बारह दो हज़ार तेईस अभी थोड़ी देर पहले जारी किया गया। डियर स्टूडेंट, Pariksha Refresher लॉ क्लासेस <clears throat> आप लोगों के लिए काफ़ी दिनों से आपको सचेत करता आ रहा है, बताता आ रहा है कि हायर जुडिशियल की वैकेंसी आने वाली है, आप लोग रेडी हो जाइए। तो Pariksha Refresher लॉ क्लासेस पर तीन फैसिलिटीज़ आप लोग के लिए स्टार्ट कर दी गई है, वो चल रही है। <clears throat> पहला है क्लासेस, दूसरा है टेस्ट सीरीज और तीसरा है इसके लिए मटेरियल प्लस गाइड। देखिए जो क्लासेस है <clears throat> वो ऑनलाइन मोड पर चलता है, ऑनलाइन मोड पर गूगल मीट पर।
इसमें आप लोग के लिए मॉर्निंग में आप लोग के लिए मेंस की क्लास चलाई जाती है, इवनिंग में प्री की क्लास चलाई जाती है। इसमें आप लोग को लाइव क्लास मिलेगी। लाइव क्लास के साथ रिकॉर्डेड वीडियो मिलता है आप लोग का, डेली का डेली आपको मिल जाता है। इसके साथ साथ आप लोगों के लिए पीडीएफ फॉर्म में नोट्स रहते हैं और आप लोग के प्रीलिम्स के और इंटरव्यू के अलग अलग टेस्ट चलते रहते हैं। एक तो ये हो गया जो स्टूडेंट पूरी कंप्लीट क्लासेस को लेना चाहते हैं। दूसरा है test series. Test series higher judicial UP का ऑलरेडी रन कर रहा है, आप लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको पीडीएफ फॉर्म में क्वेश्चन आएंगे, जैसे एग्जामिनेशन में आता है उसी पैटर्न पर आप उसके आंसर को सॉल्व करेंगे, उसको सेंड करेंगे, आपके क्वेश्चन को एनालाइज किया जाएगा, फिर आपको रिमार्क दिया जाएगा। तीसरा ये है कि हायर जुडिशियल का जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग आप लोग के लिए गाइड प्रिपेयर्ड है और इसके साथ अलग से इंडिविजुअल भी मटेरियल आप लोग के लिए पब्लिश पब्लिश कर दिया गया है। तो डियर स्टूडेंट, आप इस फैसिलिटीज़ को कैसे उठा सकते हैं, कैसे प्राप्त कर सकते हैं, तो सर का दो व्हाट्सअप नंबर है। देखिए, एक नंबर जो सर का है वो है nine double zero five zero seven eight six nine one और दूसरा है nine three three five one four four two six five. ये देखिए दोनों व्हाट्सअप नंबर है। किसी भी नंबर पर आप एडमिशन लेने वाले स्टूडेंट अपना आधार कार्ड सेंड करेंगे, फेस साइड बैक साइड। जिन स्टूडेंटों को टेस्ट सीरीज में हिस्सा लेना है उनको भी यही चीज़ सेंड करना है। जिन स्टूडेंटों को कोई मटेरियल मंगाना है उसके लिए इसी व्हाट्सएप नंबर पर अपना पोस्टल एड्रेस, नाम, पता, पिन कोड के साथ सेंड करेंगे तो आप लोग को वो मटेरियल आपके द्वारा बताए गए एड्रेस पर स्पीड पोस्ट से और पार्सल के माध्यम से आप लोग को भेजी जाती है। तो डियर स्टूडेंट, अभी जो आप लोग को सर ये बताना चाहते हैं कि जो एग्जामिनेशंस है ये हमारे अनुसार अभी आप लोग का जो एग्जामिनेशंस है वो अप्रैल तक पढ़ने की उम्मीद है, क्योंकि देखिए 29 फरवरी 2024 ये आप लोग के लिए रखी गई है last date for the submission के लिए, यानी <coughs> यानी कि फरवरी तो ऐसे चला जाएगा, आप लोग का जो एग्ज़ाम होगा वो अप्रैल तक उम्मीद है। तो आप लोग इस बीच में अभी दिसंबर का का समय, जनवरी का समय, मार्च का समय पूरा यूज़ करके आप लोग बड़े आराम से प्रीलिम्स एग्जामिनेशन को निकाल सकते हैं। Thank you my dear student.